Gyanyagya में आपका स्वागत है। Gyanyagya की नई वीडियोस की जानकारी के लिए वीडियो के नाम के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन की सहायता से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक करें और उसे अन्य लोगों के साथ शेयर करें। इस अध्याय में हम आपको बता रहे हैं OLX पर जॉब ढूंढना और जॉब ऑफर करना। इससे पहले वाली वीडियोस में हमने आपको पुरानी वस्तुएँ खरीदना और बेचना बताया था। इस वीडियो में हम आपको OLX में जॉब ऑफर करना और जॉब सर्च करना बता रहे हैं। आइए पहले हम देखते हैं कि हम जॉब कैसे ढूंढें। ब्राउज़र में OLX की वेबसाइट ओपन कर लीजिए और होम पेज पर दिख रही कैटेगरीज में से जॉब्स पर क्लिक कीजिए। जॉब्स के अंतर्गत आपको काफ़ी सारी कैटेगरीज दिखाई पड़ेंगी। अभी उदाहरण के लिए हम IT select कर रहे हैं। आपको जिस भी कैटेगरी का जॉब चाहिए आप वो सिलेक्ट कर सकते हैं। ऑल इंडिया वाले बॉक्स को क्लिक करके ओपन हुए मेनू में से अपनी सिटी चुनिए या फिर उस ब्लॉक में अपनी सिटी टाइप कर दीजिए। अभी हम इसे ऑल इंडिया ही रहने देते हैं। अब आप किस तरह का जॉब देख रहे हैं, फुल टाइम या पार्ट टाइम, वो आप पोजीशन ऑप्शन पर क्लिक करके चुन सकते हैं। इसके बाद अपनी सैलरी रेंज सेट कीजिए। ये हमने सैलरी रेंज चुन ली है और अब इसके बाद सैलरी पीरियड चुनिए। यहाँ से आप चुन सकते हैं कि आप कितने पीरियड में सैलरी चाहते हैं, आवरली, वीकली, मंथली या ईयरली। यहाँ पर हम मंथली चुन रहे हैं। मंथली चुनने का मतलब ये हुआ कि हमें हर महीने सैलरी मिलेगी। ये देखिए, OLX ने हमें जॉब सजेशंस दे दिए हैं। इनमें से जो भी जॉब आप सेलेक्ट करना चाहें वो सेलेक्ट कर सकते हैं। ये हमने एक जॉब सेलेक्ट किया है। यहाँ पर जॉब डिटेल्स मिल जाएंगी। अगर आप इस जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। ये तो हमने देखा जॉब सर्च करना। अब हम देखते हैं जॉब ऑफर करना या जॉब पोस्टिंग करना। यह हम वापस से होम पेज पर आ गए हैं। अब अगर हम जॉब ऑफर करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ दिख रहे सबमिट अ फ्री एड पर क्लिक करें। ये यहाँ पर submit a free classified ad वाला पेज ओपन हो गया है। अब जो भी जॉब आप ऑफर कर रहे हैं उसकी डिटेल्स यहाँ पर दे दें। टाइटल में हमने डाला नीड क्वालिफाइड वीडियो एडिटर।
अब कैटेगरी के सामने वाले बॉक्स पर क्लिक करें। क्लिक करते ही कैटेगरी सिलेक्ट करने वाला मेनू ओपन हो गया है। इसमें best matching category jobs other jobs है। हम इस पर क्लिक कर रहे हैं। अब टाइप ऑफ़ जॉब में हमको दो ऑप्शंस मिलते हैं, ऑफरिंग जॉब और सीकिंग जॉब। अगर आप जॉब ढूंढना चाहते हैं, आपको अपनी सर्विसेज ऑफ़र करनी है और आप कोई पर्टिकुलर फ़ील्ड में जॉब चाहते हैं, तो उसके लिए आप सीकिंग जॉब को सिलेक्ट करें। पर ध्यान रहे कि इसके लिए आपको एड टाइटल भी चेंज करना होगा। ये जो हमने टाइटल दिया है ये जॉब ऑफ़र करने के हिसाब से है। आप इसको चेंज कर लें। मान लीजिए आप अकाउंटेंट हैं और अकाउंटेंसी का काम कर सकते हैं, तो आप यहाँ पर अकाउंटेंट ये टाइटल दे सकते हैं। और इसके बाद जॉब डिस्क्रिप्शन में आप किस तरह का जॉब चाहते हैं, आप क्या-क्या कर सकते हैं वो बता दें, आपके एक्सपीरियंस, स्किल्स वगैरह दे दें, कहाँ जॉब करना चाहते हैं, लोकेशन और इस तरह की जो ज़रूरी जानकारी है वो आप यहाँ पर दे दें। उसके बाद नीचे आप अपना नाम, फ़ोन नंबर और सिटी एंटर कर दें ताकि जिस व्यक्ति को आपकी ज़रूरत हो वो आपसे कांटेक्ट कर सके। चूँकि हम यहाँ पर जॉब ऑफ़र करने के लिए ऐड दे रहे हैं, इसलिए हम ऑफरिंग जॉब वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। ऑफरिंग जॉब सेलेक्ट करने पर ये अलग डिटेल्स हमको यहाँ पर भरना होगी। सैलरी पीरियड में आप ये चुन सकते हैं कि आप सैलरी किस तरह से देना चाहेंगे, आर्ली, मंथली, वीकली, किस तरह से, वो आप यहाँ पर चुन लें। हमने चुना मंथली। फिर सैलरी रेंज सेट कीजिए। पोजीशन टाइप से आप ये चुन सकते हैं कि आप किस तरह का जॉब ऑफर कर रहे हैं, full time, part time, contract basis पर या टेम्पररी। हमने यहाँ चुन लिया पार्ट टाइम। उसके बाद यहाँ पर जॉब डिटेल्स भर दीजिए। जो भी जॉब डिस्क्रिप्शन आपको देना है वो देने के बाद यहाँ पर अपना नाम, फिर फ़ोन नंबर और सिटी डाल दीजिए, जिससे कि जो भी आपके जॉब में इंटरेस्टेड होगा वो आपको आसानी से कांटेक्ट कर सके। अब यहाँ पर आप लोकेलिटी एंटर कर सकते हैं, हालांकि ऑप्शनल है, चाहें तो लोकेलिटी डाल दें। इसके बाद ये नीचे फीचर्ड एड के कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं। यदि आप इनमें से कोई प्लान चुनते हैं तो आपकी एड निर्धारित समय के लिए हाईलाइटेड रहेगी। यदि आप इनमें से कोई प्लान चुनना चाहते हैं तो उसे सिलेक्ट कर लें, नहीं तो without highlight by default selected रहता है। और इसके बाद सबमिट पर क्लिक कर दें। सबमिट पर क्लिक करते ही आपके द्वारा डाले गए मोबाइल नंबर पर एक वेरिफिकेशन कोड आएगा। उस कोड को यहाँ पर एंटर कर दें। कोड डालने के बाद कंफर्म पर क्लिक कर दें।
कंफर्म पर क्लिक करते ही आपकी ऐड पोस्ट हो जाएगी और यहाँ पर उसका मैसेज आ जाएगा और आप चाहें तो व्यू ऐड पर क्लिक करके यहीं से ऐड देख सकते हैं। ये देखिए, हमने व्यू ऐड पर क्लिक किया तो यहाँ पर ये हमारी ऐड हमको नज़र आ रही है। अब अगर आप ऐड में कोई भी चेंजेस करना चाहते हैं, उसे डिलीट करना चाहते हैं, तो उसकी प्रोसेस वही रहेगी जो हमने आपको पिछले वीडियो में बताई थी। यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो YouTube पर इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।